C.I.E.T. N.C.E.R.T. दोरा पस्तुत है कक्षा 10 के लिए उर्दू की द्वनी पाठे पुस्तक नवाए उर्दू भाग दो सबक इबन इन्शा तार रुफे मुसन्निफ इबन इन्शा पैदाईश 1927 वफाथ 1989 असल नाम शेर मुहम्मद खान और कल्मी नाम इबन इन्शा था जालंधर में पैदा हुए 1947 में अपने खानदान के साथ लाहौर पाकिस्तान आ गए 1952 में कराची युनिवरस्टी से एम्मे किया मुक्तलिफ सरकारी ओहदों पर फाइज रहे अप्तिदा में रोजनामा इमरोज लाहौर में फकाहिया कॉलम तहरीर किये बाद में रोजनामा जंग कराची और अखबार जबल में भी कॉलम लिखे शायर और मिजाह निगार की हैसियत से शोहरत मिली अबने इन्शा अर्दू और फार्सी के अलफास के साथ मुहावरा रोजमरा और अंग्रेजी अलफास का इस्तमाल इस बरजस्तगी से करते हैं कि तन्जो मिजाह के साथ तहरीर में अदबी शान पैदा हो जाती है आवारा गर्द की डाइरी दुनिया गोल है चलना हो तो चीन को चलिए इबने बतूता के ताकुब में दिल्चस्प सफर नामे हैं किस्सा एक कुआरे का अर्दू की आखरी किताब और खुमार गंदुम वगेरा उनके मिजाहिया मजामीन के मजमुए है 1955 में उनका शेरी मजमुए चांद नगर मंजरियाम पर आया इबने इंशा ने बच्चों के लिए नजमे भी लिखी बिल्लू का बस्ता के उन्वान से इन नजमों का मजमुए शाया हो चुका है मजमून इश्तिहारात जरूरत नहीं है के इबने इंशा की किताब खुमार गंदुम से माखूज है अब पेश है मजमून इश्तिहारात जरूरत नहीं है के एक बुजर्ग अपने नौकर को फहमाईश कर रहे थे के बेजा था तुम आधे घंटे बाद हाथ लटकाते आ गए कहा के जी टैक्सी तो मिलती नहीं मोटा विक्षा कहिए तो लेता आओ मीर साहब का नौकर होता तो मोटा विक्षा लेकर आया होता ताके दोबारा जाने की जरूरत ना पड़ती नौकर बहुत शर्मिंदा हुआ और आका की बात पल्ले बांद ली चन्द दिन बाद इत्तिफाक से आका पर बुखार का हमला हुआ तो उन्होंने उसे हकीम साहब को लाने के लिए भेजा थोड़ी देर में हकीम साहब तश्रीफ लाए तो उनके पीछे पीछे तीन आदमी और थे जो सलाम करके एक तरफ खड़े हो गए एक की बगल में कपड़े का थान था दूसरे के हाथ में लोटा और तीसरे के कंधे पर फाउडा आका ने नौकर से कहा ये को लोग है मिया नौकर ने तारूफ कराया कि जनाब वैसे तो हकीम साहब बहुत हाजिक है लेकिन अल्लह के कामों में कौन दखल दे सकता है खुदाना ख़ास्ता कोई ऐसी वैसी बात हो जाये तो मैं दर्जी को ले आया हूँ और वो कफन का कपड़ा साथ लाया है ये दूसरे साहब घुसाल है और तीसरे गोरकुन एक साथ इसलिए लाया कि बार बार भागना ना पड़े ऐसे ही एक बुजर्ग हमारे हलके में भी है गली से रेड़ी वाला हाक लगाता गुजर रहा था कि अंगूर है चमन के पपीते हैं पेल के पके हुए उन्होंने लड़का भेजकर उन्हें बुलाया और कहा मिया जी माव कीजे हमें जरूरत नहीं फलवाला चला गया तो हमने अर्स किया कि इस जहमत के क्या जरूरत थी वो तो जाही रहा था उसे रोकना क्या जरूरी था बोले इहतियात का तकाजा था कि उस पर बात वाज़ कर दी जाए और माज़रत भी की जाए क्योंके बेचारा इतनी दूर से इतनी उमीद लेकर फल बेचने आता है दूसरे ये कि उसे ये गुमान ना गुजरे कि इस घर में शायद बहरे रहते हैं जो उसकी आवाज नहीं सुन पाते यही हमारे दोस्त एक रोज कार में हमारे साथ गोली मार से गुजर रहे थे एक जगा लिखा है तश्रीफ लाइए रबडी गुल्फी और लसी तयार है उन्होंने फोरण कार ठहराई और दुकंदार से कहा के पहली बात तो ये के हमारे पास फुरसत नहीं हम जरूरी काम से जा रहे हैं दूसरे उल्फी और रबडी हम नहीं खाते और लसी का भला ये कौन सा मौसम है बहरहाल तुभारी पेशकश का शुकरिया वो तो बैठा सुना किया और ना जाने क्या समझा किया कार में वापिस बैठते हुए हमारे दोस्त ने वजाहत की कि यहां के लोग इन आदाब को क्या जाने यहां तो दावत नामा आता है और उसके नीचे RSVP लिखा होता है कि जवाब से मुतला फरमाईए जिन को शरीक नहीं होना होता वो भी चुप बैठ रहते हैं मेजबान को मुतला करना जरूरी नहीं समझते कि बंदा हाजिर होने से माजूर है उस बेचारे का खाना जाया हो जाता है हमने गौर किया तो मालुम हुआ कि हम खुद उन्हीं आदाब से बेबेरा लोगों में से हैं लोग अखबारात में तरहा तरहा के इश्टेहारात छपवाते हैं कि हम पढ़कर उनकी तरफ मतवज़ हूँ लेकिन हम पढ़कर एक तरफ डाल देते हैं कोई हमारे लिए ठेके का बंद ओबस्त करता है और टेंडर नोटिस चाया करता है किसी को हमारे हाथ प्लॉट या मकान बेचना होता है कोई हमें ये इतिला देता है कि उसने अपने नालायक फरज़ंद को जायदात से आख कर दिया है कहीं किसी की कोशिश होती है कि हम उनकी फर्जन्दी कुबूल कर ले और जात पात तालीम और तन्खवा की शर्तें मनुएन वही रखी जाती हैं जो हम में हैं कोई हमें घर बैठे लाखों रुपए कमाने का लालज देता है कोई शौट हैंड सिखाने की कोशिश करता है बहुत से कालेज मुश्ताख हैं कि हम उनके यहां दाखला लें और बाजे अपनी कारें और रेफरिजरेटर माकूल कीमत पर हमारी नजर करने की फिक्र में रहते हैं समझ में नहीं आता कि इन सब जरूरत मंदों से आदमी कैसे औहदा बरा हो बहुत सोचने के बाद ये तरकीब हमारी समझ में आई है कि जहां हमको जरूरत है का इश्तिहार चपता है महां हम जरूरत नहीं है का इश्तिहार चपवा दें हमारी दानिस्त में इन इश्तिहारात की सूरत कुछ इस किस्म की होनी चाहिए किराए के लिए खाली नहीं है 400 गज़ पर तीन बेडरूम का एक हवादार बंगला नुमा मकान जिसमें नलका लगा है और एन दर्वाजे के आगे कर्पोरेशन का कूड़ा डालने का ड्रम भी किराए पर देना मकसूद नहीं है ना इसका किराया 300 रुपे महवार है और ना 6 माह पेशगी किराया की शर्त है जिन साहबों को किराय के मकान की जरूरत हो वो फोन नंबर 3,4,5,6,7 पर रुजू ना करें क्योंकि इसका कुछ फाइदा नहीं इतलाए आम राके मुहमद दीन, वल्द, फत्ह दीन, किरियाना मल्चिंट ये इतलादेना जरूरी समझता है कि उसका फर्जंद रहमतुल्ला ना ना फर्मान है ना आवबाशों की सोहबत में रहता है लहाजा उसे जाइदात से आख करने का कोई सवाल पैदा नहीं होता आइंदा जो साहब उसे कोई उधार वगेरा देंगे, वो मेरी जिम्मेदारी पर देंगे जरूरत नहीं है कार, मार्स माईज, मौडल 1969 इसवी बेहतरीन कंडिशन में, एक बे-ावाज रेडियो, नहायत खूबसूरत केबिनिट, एक वेस्पा मोटर साइकल और दीगर घरेलू सामान, पंके, पलंग वगएरा, किस्तों पर या बगएर किस्तों के हमें दरकार नहीं हमारे हाँ खुदा के फदल से ये सब चीज़ें पहले से मौजूद हैं अकात मुलाकात, तीन ता आठ बजे शाम अदम जरूरते रिश्टा एक नौजवान, बरसरे रोजगार, आमदनी तक्रीबन पंद्रह सो रुपे महवार के लिए किसी बासलीका, खूबसूरत, शरीफ खानदान की तालीम याफता दोशीजा के रिश्टे की जरूरत नहीं है क्योंकि लड़का पहले से शादी शुदा है खतो किताबत सीघे राज में नहीं रहेगी इसके अलावा भी बेशुमार लड़के और लड़कियों के लिए रिश्टे मतलूब नहीं है पोस्ट बक्स कराची कराची के अक्सर कॉलेज आज कल इंटर और डिग्री क्लासों में दाखले के लिए अखबारों में धड़ा धड़ इश्टहार दे रहे हैं ये सब अपना वक्त और पैसा जाया कर रहे हैं हमें उनके हाँ दाखिल होना मक्सूद नहीं हमने कई साल पहले एम में पास कर लिया था इबन इंशा मश्क लबजो मानी फहमाईश समझाना, डांटना, तम्भी करना दूर अंदेश बहुत समझदार, मुस्तगबिल पर निगाह रखने वाला आफाक उफक की जमा, आस्मान के किनारे हाजिक अपने फन में माहिर, तबी गुसाल मैद को गुसल देने वाला गोरकन कबर खोदने वाला बेबहरा ना एहल, ना लायक आक करना हक विरासत से महरूम करना मनोअन हरफ बहरफ जियूं का तूं अहदा बरा होना फर्जदा करना, किसी काम को पूरा करना बरसरे रोजगार मुलाजमत में, काम से लगा हुआ, ऐसा शक्स जो बेरोजगार न हो सीघए राज, राज की बात, वो बात जो छुपा कर रखी जाए मतलूब, जो तलब किया गया, जिसकी ख्वाहिश की गई हो, जो मांगा गया हो मकसूद, मुराद, गरज, मुदा, गोर करने की बात नमबर एक ये मजमून, मिजाह निगारी का एक नमूना है, इसकी खुबी ये है कि मामूली, आम और रोजमर्रा की बातों को इस तरह पेश किया गया है कि बेसाखता हसी आ जाती है ये हसी कैकहे की शकल में नहीं, बलके शगुफदगी और मुस्कुराहट तक महदूद रहती है नमबर दो इबन इन्शा का ये मजमून, बजाहिर सिर्फ हसाने वाला है लेकिन इसमें तंस की मध्धम आच भी मौजूद है जो समाज में पहली रियाकारी को जाहिर करती है सफ़ा पिच्चानवे मश्क सवालों के जवाब लिखिए नमबर एक नौकर आका के इलाज के लिए हकीम सहब के साथ और किन लोगों को लाया नमबर दो अखबारात में इश्टिहारात क्यों छपवाए जाते हैं नमबर तीन इतलाए आम के इश्टिहार में क्या कहा गया है नमबर चार मजबून निगार कॉलिज में दाखला क्यों नहीं लेना चाहता नमबर एक यहाँ पर एक तस्वीर दी गई है जिसमें एक लड़के को दिखाया गया है कि वो खड़ा हुआ कोई इश्टिहार पढ़ रहा है और आसपास कुछ और भी लोग घूम रहे हैं कुछ कम रहे हैं दी गई तस्वीर में दिये गई इश्टिहार से मुतालिख क्लास में गुफ्तगू कीजिए नमबर दो उर्दू के पांच मशूर तंजो मिजाह निगारों के नाम लिखिए नवाय उर्दू भाग दो पेशकस C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिल्ली भारत